अच्छे और मज़ेदार न्यूज हिंदी में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए बिग बॉस के घर में नॉन स्टॉप लडाई और जगडे का सिलसिला जारी है शो में कभी अच्छी दोस्त रही अर्शी और शिल्पा आज जानी दुश्मन बन चुकी है रविवार के वीकेंड वार एपिसोड में शिल्पा शिंदे और अर्शी खान के बीच दंगल हुआ अर्शी तो पिछले हफ़ते भी इस अखाडे में सपना चौधरी के साथ उतर चुकी है जहां सपना के साथ उन्हें दंगल में मून की खानी पड़ी थी वहीं शिल्पा से वह जीत गई शिल्पा और अर्शी के बीच चार राउंड हुए पहले राउंड में शिल्पा जीती और बाकी के तीम राउंड में अर्शी ने बाजी मारी सल्मान खान भी दोनों की फाइट को खूब एंजोई करते नजर आए बीते हफ़ते से इन दोनों कंटेस्टेंट के बीच जुबानी जंग तेज हो गई है एक्टिविटी एरिया में हुए इस टास्क से दोनों को अपनी फ्रिस्टेशन को बाहर निकालने का मौका मिला बता देख दोनों के बीच जगडे की असली वजह कैप्टेंसी टास्क है दरसल यह बाजी राजा रानी वाले टास्क के दौरान पल्टी जहां शिल्पा के टास्क हारने के बाद अर्शी कैप्टन की दावेदार बनी थी लेकिन शिल्पा ने कहा कि वह उन्हें बोट नहीं देंगी क्योंकि वे कैप्टन बनने के लायक नहीं है इसके बाद दोनों में जम कर बहस हुई अर्शी ने शिल्पा को पागल औरत कहा इसी के बाद से दोनों में तू-तू, मैम में शुरू हो गई वीकेंड के बार एपिसोड में अर्शी ने शिल्पा पर फ्लिप करने का आरोप लगाया अर्शी खान जब से शो में आई हैं किसी ना किसी के निशाने पर रही है उनकी घर में हिना खान, विकास कुपता, सपना चौधरी, शिल्पा शिंदे से लड़ाई हो चुकी है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुजाव दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद